वेलो फ्रेंड्स वेल् कम टो श्ना क्रेशन आज मैं आपके लिए लाई हूं यह दोरी कैसे बनाया जाती है बहुत से लोगों की डिमांड है कि डोरी बनाना उन्हें बताऊं मैं तो जैसे आप डोरी लगाते हैं बैचों के कैप के लिए है शूस के लिए है तो डोरी कैसे उसमें बना के लगाई जाएगी तो मैं आज आपको बता रहे हूं कि डोरी कैसे बनानी है यह डोरी मेरी तीन तरह की मैं इसमें डोरी बना रख डोरी है जो यह रेड कलर वाली इसको बनाना बताऊंगे कि यह कैसे बनाई जाएगी यह डोरी कैसे बनानी है आपको तो देखिए कैसे बनाते हैं इस डोरी को भाइब में टो बनाने के अगर हुआ अजिसेमा में आप इतनी बड़ी बनानी एसा बड़ी आप इसे इतना अफ़ेट यह बनानी इसको हमने फिर काट लिया यह ऐसे काटा दोनों हिस्सों को एज इस बराबर से ऐसे पकड़ लिये और किसी चीज से दबा दिया जैसे मैंने इससे दबाया हुआ है ऐसे वैसे आप अगर बैठ के बनाते हैं तो आप पैर क्यांग उठे से इसको दबा सकते हैं फिर इसके बैंड करते हैं जैसे आप नौर्मली यह दो अंगलियों से उपर को ऐसे एशाओ उनको उपर को ऐसे करिया इसे यह आप इसको हथेलि पर राउंड कर सकते हैं यह आपकी इच्छ के कि आपको कैसे जियॉैक Presta यह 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 मैंने तो ऐसे कर रहा हुआ है मुसको ऐसं सी टे को तो आप इसको ऐसे बेंड करिए उनको इसको आप उतना करिए जब तक यह डोरी इसमें खुब धेर सारी एंठंग टाइप से ना हो जाए खुब धेर सारा हो जाएगा तो टाइट से दवाना पड़ता है यह देखिए ऐसे करने के बाद हमने इसको आधा-धा कर लिया बीच में ले आए ऐसे हाथ को अपने दोनों सीरों को एक साथ पकड़ा ऐसे और इसको ऐसे छोड़ दिया और इस साइट पर जहां पर जिस साइट पर दो मिलकाते हैं इसमें मैंने गांट लगा द Mercedes है इसमें गांट लगा कुदी हमारी एक नोरी करेंग देरा हो गई यह हमारी सिंगल कलर की दोरी तयार हो जाती है ऐसे यह देखिए यह जो हमारी डोरी है यह दो कलर की बनी हुई है इसमें आपको दोनों कलर रेड और जो वाइट कलर है एस दोनों एक साथ अलग-अलग लाइन से दिख रहे हैं तो यह वाली डोरी कैसे बनाते हैं इसको हम देखते हैं कि हमें यह डोरी जो है कैस इस कम एकिस बनानी है जो आपस में ऐसे अलग अलग स्मीलेच दिख रही है उला सिपसर जो से बनानी है क्यों कि इस दो कलर्पादर कि बनाने के लिए हमको दो जबुरत पढ़ती है और दोनों यूंद को तो हम बराबर में लेते हैं, जितनी बड़ी हमको डोरी बनानी है, वैसे हमने दो कलर की उन को बराबर से ले लिए, जैसे मैंने दो कलर की डोरी बना रहे हैं, दो कलर समने ले लिए, फिर इस उन को, एक कलर की उन को मैंने ऐसे करा, फोल्ड किया, ऐसे दबा दिया, जैसे पह कालव हिस्टा है जो ही इसस्टा में मैंने और को ऩो कि अरो हम कर यह चाहे अपनेसाइब से जो आपको प्रॉसेस इसको सभी लगता है उसी साइब से इसको बंड करिए अगर अगर यह ऊपर को कर यह को यह पर को फोलड करते हैं इसको और को हम इसमें बेंड कर रह 실ाँ हमेशा हाथ ऊपर को भी चलना चाहिए बस यह धिह देने वाली और छोड़ दिया मैं यह हमारी दो कलर की दोरी ऐसे बन के आती इसमें एक हमारा अल-ख से दिख रहा है और दूसरा कलर के इस हिस्ये पर मैंने लास्ट के जो हिस्सा होता है इस पडिर गांट लगा दी हूं मैं रद double कलर में ऐसे बन के आती है यह हमारे तीसरे style की डोरी है इस में दोनों color बिल्कुल एक जैसे हैं एक ही में mix रहते हैं तो यह वाली डोरी हमको बनानी है तो यह हम कैसे बनाएंगे इसको भी देखते हैं यह तीन तरह की डोरियों में last डोरी का मेरा बनाने का process है तो देखते हैं ये वाली ड़ोरी कैसे बनानी है कि बनाने के लिए देखिए हमने डोनों एक साथ लितनी बिदी बनानी दोरी उतने मिलाके रखेंगे साथ दोनों को एक साथ रखेंगे और वैशे इबेंड करेंगे बस इसमें दोनों कलर हमारे एक साथ चलते हैं इनको मैंने ऐसे करा और इसको एक साथ ऐसे छोड़ दिया तो ये डोरी जो हमारी बन के आती है अधिन ध्यूआ क Jordi के तो यह ऐसे दिखती है इसे दोनों कलर आपस मिक्स से दिखते हैं इसमें यह से कलर दिखते हैं अलग-अलग नहीं दिखते件 निकर्ण q Ș a एhou हमारी रड वालि डोरी है जो मैंने बनाना बताया है आपको और ये आपको ऐसे ही बनानी है ये बनाने में देखिए बहुत इजी है और अग अलग स्टाइल की है जो देखने में भी बहुत अच्छी लगती है तो friends आप इसको ऐसे ही बनाईए और मेरे चैनल को अगर अभी तक आपने like, subscribe और share नहीं कि है तो उसे अवश्चे करने थैंक यू friends